लेक्षर लेकर आज का हमारा है लेक्चर नुम्बर 2 और आज के लेक्चर का हमारा टॉपिक एडिफिकल्टी इंटर्ड्यूच वाइग कंस्ट्रेंड एंड धियर रिमूबल जैसे कि आप सब लोग जानते हैं हमने इसे पुछा लेक्चर में याने लेक्चर नुम्बर 1 में पर देखा था और फिर उसके बाद हमने फिर्ट सब्सक्राइब और पर क्या होते हैं कि उनक्स्टेंट के कारण क्या डिफिकल्टी जाती है जिस वज़े से हमें क्या करनी पड़ी एक नई जिस वज़े से लेगरांड को एक नई मेकनिक्स क्या करनी पड़ी करना पड़ा इंट्री इंट्री टिफिकल्टी क्या थी आज हम क्या करेंगे उनको डिटेल में यहां पर डिसकास करेंगे तो सबसे पहले मैं आपर अजुम कर लेता हूँ कि मेरे पास कहा है आपर एक system of particle है और उस system of particle में n number of particles है और system of particle को दिखाने से पहले मुझे आपर क्या draw करना पड़ेगा एक reference frame draw करना पड़ेगा let us say यह मेरे पास जो x, y, z क्या है एक reference frame है और यहाँ पर क्या है एक system of particle है जिसमें n number of particle है और जैसे कि particle आपको यहाँ पर दिख रहे है मैंने उन में से कुछ particle यहाँ पर बना दिया माना यह particle क्या है इसका mass m1 है इसका mass कितना है m2 है उस तरह के से इसका mass मेंने कितना बोल दिया m3 बोल दिया इसका mass में कितना बोल दू M4 बोल दू, ऐसे M5 बोल दू and so on, एक इतना है मेरे पास MN है, इसका mass कितना है MN है, let us say इसका position better कितना हो गया, R1 हो गया और इसका position better जो इधर है, माल्याओ कितना हो गया मेरे पास R2 हो गया, इसका position better कु YES क्या अंगे एक equation of constraints एक दुसरे के साथ relate करेंगे अगर मैं बोलू यहाँ पर जो constraint है वो एक holonomic constraint है अगर मैं क्या बोल के चल रहा हूँ कि जो constraint हो कैसा constraint है holonomic constraint है तब holonomic constraint के case में जो equation of constraint होती हो क्या होती है in general हम सब जानते है in this case equation of constraint will be f function of r1 r2 r3 deadless कहां जाए कहां तक rn तक और कॉमा कितना आ जाएगा t आ जाएगा and this is equal to 0 now say it is some equation number 1 तो this is our equation of constraint in case of holonomic constraint and this equation is telling us कि r1, r2, r3 deadless rn are not independent from each other ये क्या कर रहे हैं एक दूसरे पर depend कर रहे हैं अब इससे क्या होगा अगर मैं क्या करना चाहूँ इस m1 के motion के discuss करना चाहूँ या फिर m2 के motion के बारे में discuss करना चाहूँ या फिर m3 के motion के में discuss करना चाहूँ तो मुझे पहले क्या लिखने पड़ेगी इन सब के लिए equation of motion लिखने पड़ेगी equation of motion कहना है क्या मतलब हुआ Newton का second law लगाना पड़ेगा तो अगर मैं किसकी बात करता हूँ for m1 की बात करता हूँ होता है हमारे पास Newton का second law mass d square r1 upon dt square यह किसके बराबर होता है f net के बराबर होता है होता है नहीं होता है answer है हाँ जी होता है और किस पर लगने वाला होगा this f net is acting on mass m1 अगर मैं इसकी value लिखूंगा तो कितना हो जाएगा m1 and this is d square r1 upon dt square this will be equal to now इस m1 पर net force कितना लग रहा होगा एक तो इसमें external force लग रहा होगा जो किसी external agency के कारण लगाया जा रहा है तो पहला force तो कुन सा लग रहा है external force यानि force on particle 1 acting by any external agency plus जो remaining particle है m1 को छोड़कर वो भी क्या करेंगे इस particle पर force लगाएंगे जो एक ऐसा force होगा internal force होगा जैसे second particle force लगाएगा third particle force लगाएगा fourth particle force लगाएगा और उन सारे force को क्या कर दूँँगा मैं add कर दूँगा तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ force on particle 1 due to jth particle फिर उनका क्या आ जाएगा यहाँ पर summation आ जाएगा इसको कैसे कि force on particle 1 due to particle 2 और फिर बैकर आएगा फिर प्लस कितना आ जाएगा force on इसको बैकट के अंदर रखेंगे ठीक है force on particle 1 due to particle 3 फिर फिर प्लस and so on कहा तक प्लस force on particle 1 due to एनफ पार्टिकल ठीक है ऐसा हम लिख सकते हैं यह जो सारे force हो कैसे force है इंटर प्लस है यह क्या है force on particle 1 due to particle 2 यह क्या है force on particle 1 due to particle 3 उसके बार क्या आएगा force on particle 1 due to particle 4 फिर क्या आएगा due to particle 5 एक स्टरनल और बैक टर प्लस इस syntको कमबेन लिख सकता है summation of force on particle 1 due to jth particle और यह force कौन से force है internal force है और जहाँ पर जो मेरा j हो कहां से कहां लाई कर रहा है j is from 1 से लेकर कहां तक है यह n तक है यह बात सहुझ माई now say it is some equation number 1 इसे क्या बोल दिया equation number मैंने 1 बोल दिया इसे क्या बोला है equation a बोला है वो क्यों बोला है आगे सुन में आएगा ओके ना यह तो किसके लिए हुआ है इस M1 particle के लिए हुआ अगर मैं किसके बात करूं M2 के लिए बात करूं तो M2 के लिए क्या हो जाएगा equation of motion तो this will be M2 R2 D square R2 upon dt square this will be equal to F2E and external force acting on particle 2 और यहां क्या आजाएगा summation of all the internal force acting on particle 2 यानि F2 J और J कहां से कहाते होगा N से लेकर sorry 1 से लेकर N तर होगा say it is some equation number 2 इसे मैंने क्या बोल जाए equation number 2 बोल जाए उस तरह कर सबब particle 3 के लिए देखूंगा या mass 3 के लिए देखूंगा तो M3 into कितना आजाएगा यह D square R3 और upon कितना आजाएगा यहां पर Dt square and this is equal to F3E और यहां क्या आएगा vector plus यहां क्या आजाएगा summation यानि internal force this is F3 J और यह vector आएगा और यहां पर J कहां से कहाते होगा 1 से लेकर N तर होगा इसी तरीके से यहां पर कितने number of particle है n number of particle है अगर मैं nth particle के यहां पर आप equation of motion लिखना चाहूंगा तो क्या हो जाएगा बताओ तो this will be equal to mass of nth particle into del square of position vector of nth particle into dt square this is equal to force on यहां फिर nth न बोलके मैं is बोल दूँ ठीक जादा अच्छा रहेगा because i is from 0 to sorry 1 to n अगर इसको क्या बोल तूँमा इस पार्टिकल ठीक है nth particle न बोलके इस पार्टिकल के बात करूंगा तो क्या हो जाएगा यह m i और यहां कितना आजाएगा r i and this is f i e any force external force on is particle और प्लस कितना आजाएगा यह summation of all the internal force acting on is particle due to remaining j part j number of particle तो i, j ठीक है और यहां पर j कहां से कहां वेरी कर रहा है 1 से लेकर n क्या कर रहा है इसे मैंने क्या बोला है equation number 3 बोला है और इसे क्या बोल दो equation number n बोल दो मैंने इसको equation number n की बोला है सम्झो दरहाँ जो यहां पर i है यह कहां से कहां वैरी कर रहा है जो i है उसके वैली क्या हो सकती है one हो सकती है two हो सकती है जब i को जो जो पूट करण तो कुनसी equation आएगी पहली याइको जो फूट कर तो कुनसी equation आएगी third वाली उसी तरह के से अगर मैं I के जोगों N पूट करूँगा तो कुन सी equation आएगी? Nth equation आएगी, तो हमें total number of equation कितनी होंगी? N differential equation यहाँ पर मेरे पास निकल के आएगी, यहाँ पर total differential equation निकल के आएगी, इस system के लिए जिसमें N number of particle है, वो कितनी निकल के आएगी? N निकल गए, क्योंकि I की value कहां से कहां तक है? 1 से लेकर N तक है, कि जड़रे बात, यहाँ पर total कितनी equation है? N equation है, अब आता है important question, question यह है, कि जो यहाँ पर N equation है, क्या यह independent है, यह फिर एक दूसरे पर depend कर रही है, तरह सोचो, सोच के बताओ, क्याँ situation है यहाँ पर, कि यह independent है, जो question 1, equation 2, equation 3, and so on, equation N है, यह N की है, equation independent है, यह फिर एक दूसरे पर depend कर रही है, बताओ, सोचो दरहा, mathematics लगाओ, देखो, equation number A को देखो, equation number A क्या बता रही है, कि R1, R2, R3 are not independent, and that is Rn, are not independent, they are related with each other, with this equation of constraint, for a holonomic constraint, हैनि R1, R2, R3, Rn क्या है, यह independent नहीं है, अब यहाँ देखो, यहाँ भी तो आ रहा है, R1, R2, R3, Rai, यहाँ बताओ, Rn, यहाँ भी तो आ रही हैं सब चीजे, इसका मतलब क्या हुआ, कि यह equation 1, equation 2, equation 3, और equation N है, यहाँ जो N number of equation यहाँ पर हैं, यह एक दूसरे से independent नहीं है, और अगर मैं यहाँ पर इस system के लिए equation of motion लिखना चाहता हूँ, यहाँ पर second law of motion लगाना चाहता हूँ, तो मुझे इस dependency को consider करते हुए equation of motion लिखनी पड़ेगी, और जो अपने आप में क्या है, एक बेहद मुस्किल काम है, और यह क्या है, एक difficulty है, जो किस ने introduce करी, constraint ने introduce करी, अगर यहाँ पर मानो यह constraint नहीं होता, तो क्या होता, यह सारी equation क्या होती, एक दूसरे से independent होती, और हम हर particle के लिए equation of motion लिख सकते हैं, मैं समझ रहा हूँ, अभी आपको उतनी अच्छी feel नहीं आ रही होगी, एक simple सा example लेते हैं, किसका, simple pendulum का, और आपको feel होगा, कि simple pendulum का इतना simple सा example है, और अगर मों उसमें का straight motion लगा दूना, हमारे पसी ने छूट दाएंगे, उसके लिए equation of motion लिखने के लिए, जिरा समझ दर, कैसे, क्यों गोल रहा है सामें, मालिया, हमारे पास कहा है, एक example लो, इस तरह किसे example लेते होगे चलते हैं, और किसका example लेते हैं, simple pendulum का, simple pendulum का example लेते हैं, और constraint लेते होगे, pendulum, ठीक है, तो अजूम कर लिया, कि मेरे पास कहा है, यहां पर एक simple pendulum है यह करके और जो कि जिसकी length बोल दी मैंने कितनी है एल है और यहां पर मैंने का लटका रखा है एक mass है और अजुम कर लिया कि यह बहुत छोड़ा था displacement planar pendulum है ठीक है कहने का मतलब क्या है कि जो यहां पर displacement होगा from mean position बहुत छोटा होगा लेकिन मापको दिखाने के लिए उस छोटे से displacement को exaggerate करके आपको दिखाऊंगा यानि ओ है तो छोटा लेकिन अब बड़ा दिखाऊंगा ताकि मैं आपको समझा सकूं तो मान लिया हमने क्या किया इसको इसके mean position displacement करे कहां पहुंचा दिया इधर पहुंचा दिया ना बॉब कहां पर है इधर पर है और इसका mass कितना है एम है और अजूम किया कि यह एंगल कितना है यहां से ठीटा एंगल क्या होगा डिस्पेस हो गया और अपनी mean position से और अजूम किया यह जो horizontal displacement है वो एक्स है और vertical displacement कितना बोल दिया मैंने इसका y बोल दिया ठीक है यह वास होनमा रही है आपको ना इस इस पोइंट पर डांव डाइरेक्शन में कितना फोर्स लगाएगा ग्रेविड़ेशनल फोर्स लेकितना एमगी के बढ़बर दिस फॉसई इपएल टू एमजी और यह इस तरिटा है तो यह भी कितना होगा ठीटा होगा तो इसके T के दो component आजाएंगे, एक इधर की और आजाएगा, this component is T cos theta, होगा नहीं होगा, this component is T cos theta, एक इसके normal आजाएगा इधर की और, and this component is T sin theta, यह कुन सा होगा मेरे पास यहाँ पर, T sin theta होगा, यहनि मैंने इस tension force को क्या कर दिया, दो direction में क्या कर दिया, तोड़ दिया, ए equation of motion लिखना है, कहने का मतलब यह है, अब मुझे यहाँ पर Newton का second law लगाना है, लगाओ जड़ा, इसे मिटाओ मैं, पहने in vertical direction, कहाँ देखोगे, in vertical direction, in vertical direction, in, vertical direction, direction, vertical direction में क्या हो जागा, देखो, अगर मैं यह बोलू, vertical direction is y axis, then, what is Newton's second law, this is, m into acceleration along y axis, एनी कितना हो जागा, m, dy y, d square y open dt square, इसको मैं कहला सता हूँ, dy double dot लिख सकता हूँ, this will be equal to, net force acting along y axis, and this force will be equal to, t cos theta minus mg, किस थाहर होगा यह, t cos theta, और minus mg के, बरावर होगा, say it is sum equation number one, उस तरह के से along y axis, along, sorry, along in horizontal direction, in horizontal, in horizontal direction, बताओ क्या हो जागा, horizontal में, displacement कितना है, x है, तो acceleration कितना हो जाएगा, d square x upon dt square, और mass कितना है, m है, तो this will be, m, x double dot, this will be equal to, t cos theta, force कितना है, sorry, t sin theta, कितना आ जाएगा, t sin theta, अब देखो, यहाँ पर displacement कहां कि हो रहे है, इधर कि हो, force कहां कि हो रहे है, इधर कि हो, इधर कि हो, तो sin कैसा आएगा है, यहाँ आपर negative, say it is sum equation number two, now, and x and y, both are not independent, they are related by equation of constraint, and in this case, equation of constraint क्या है, equation of constraint, and this is equal to, बताओ क्या है, this is x square, plus y square, equal to kis करावर है, l square के बरावर है, यहाँ क्या बोल सकता हूँ, x square, plus y square, minus l square, equal to zero, say it is sum equation number three, this equation, जो यहाँ पर यह general equation दिखा रहे हैं, यह वाली, इस case में equation कौन सी है, यह वाली है, ठीक है, यानि x square, plus y square, minus l square, equal to zero, यानि जो, x और y, जो यहाँ पर दो coordinate है, वो क्या है, एक दूसरे से independent नहीं है, वो क्या कर रहे हैं, एक दूसरे पर, इस relation के according क्या है, एक दूसरे से related है, कि x square, plus y square, equal to kis करावर है, l square के बराबर है, और यही क्या है, constraint भी है, ठीक है, अब देखो, अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा x के वेल निकालूँगा, तो x equal to कितना आ जाएगा, अगर यह theta है, यह x है, तो x will be equal to l sin theta, होगा नहीं होगा, and also, जो x है वो किसके बराबर है, l sin theta के बराबर है, और जो y हो किसके बराबर है, l cos theta के बराबर है, इन दोनों combine ने क्या बोल दो, equation number 4 बोल दो, ठीक है, now, अब मुझे क्या करना है, इन चारों equation को लेकर, इस simple pendulum है, इसके लिए equation of motion लिखनी है, अब हम सबने class 11 में, इस simple pendulum के लिए equation of motion पड़ी है, और एक बार ध्यान से देखो इसको, मैं पहले equation of motion लिख रहा हूं, और मैं आपसे फिर कह रहा हूं, कि इस equation of motion को इनका use करते हुए, अचीव करो, करो एक बार, देखो, जो equation of motion होती है, since we know from a previous knowledge, और we can say from class 12, sorry class 11, we know that equation of motion, equation of motion of simple pendulum, क्या होती है, यह होती है, मेरे पास क्या, theta double dot, plus g upon l, theta, and this is equal to 0, यह क्या होता है, हमारे equation of motion होता है, यह पड़ा होगा आपने, और इसका solution क्या होता है, इसका solution होता है, theta equal to theta naught sin omega t plus phi, जहां omega क्या है, angular velocity, phi क्या है, phase, theta naught क्या है, maximum value of theta, ओके, और दुसरा यहाँ पर, अगर मैं tension की बात करो, इस force की बात करो, तो force कितना निकल क्या आता है, force निकल क्या आता है, हमारे पास कितना, ml, और into कितना होता है, theta dot का square, और plus, this is mg, cos theta होता है, sin theta होता है, mg sin theta, this is equal to mg sin theta, and this is tension force acting on string, string बना tension force होता है, को कुछ इस तरह से क्या होता है, formulate होता है, अब आपके सामने question है, इन चार equation का use करो, और ये दो equation drive परके दिखाओ, पसीने चूट जाएंगे, होगा ही ये drive आपसे, बहुत मुश्किल टास्क है, आपको यहाँ बहुत बड़े-बड़े क्या करने पड़ेंगे, अरेजमेंट करने पड़ेंगे, और लंबी-लंबी क्या होगी, calculation होगी, और आपको यहाँ पर ओडिफिकल्टी साब-साब देखने को मिल रही है, देखो एक बार, करो एक बार, करने कुछ करो, मैंने करने कुछ कि मेरे से यह अचीव हुआ ही नहीं, मैं तहीं बोल रहाँ आपसे करो, ठीक है, कि इन सबका यूज करके, इनको यहाँ पूट करो, और यह जो differential equation है, यह वाली, इनको अचीव करके दिखाओ, यह सबका यूज करते हुए, अचीव हो भी जाएगा, बहुत टाइम लगेगा, टाइम टेकिंग है, तो इसी टाइम टेकिंग, मैं प्रॉल्लम को रिजॉल्व करने के लिए, क्या किये गए, एक नई मेकेनिक्स, जिसको हम लेगरांजन मेके इस चीज को ड्राइब किया है, यह चीज में ड्राइब की है, कैसे ड्राइब की, हमारे टिचन ने हमसे कहा था, हम किसका यूज कर रहे हैं आपर, टॉर्क अप्रोच का यूज कर रहे, आपनों सुना होगा एक चीज, हमने क्या किया, टॉर्क अप्रोच का यूज किया, औ और हमने यहां पर x और y तो वारियेवल थे उनकी बात की नहीं, x और y कॉडिनेट की बात की नहीं, हमने सिर्फ किसकी बात की थी हूँ आपर theta कॉडिनेट की बात की नहीं, देख कैसे मैं समझा रहा हूँ आपको, तो इसका यह जो solution है इसको हम अभी भी अचीव कर सकते हैं, advanced classical mechanics में बिना आगे पड़े, हम इसको क्या कर सकते हैं, इन दो equation को अचीव कर सकते हैं, कैसे, क्योंकि हमने पहले class 11th में पढ़ा हुआ है, देख क्या पढ़ा हुआ है, पहले वो समझो, इसको मिटाओ मैं, यह हो गया होगा, I think, हमने क्या पढ़ाया class 11th में, torque approach, क्या approach के साथ, हम क्या करते हैं, torque approach, हम यह equation of motion, find कर सकते हैं, देख को माल लिया, हमारे पास कहा है, simple pendulum है, यह करके, और इसका length ml है, इसका mass कितना m है, यह क्या हो गया, अपने जोगा से displaced हुआ, और कहा पहुंच गया, इधर पहुंच गया, ठीक है, इस तरह से, अब यहाँ पर न mg force लग रहे है, ठीक है, और अगर मैं इसको ऐसे पीछे बढ़ा हूँ, तो यह angle कितना हो जागा, अगर यह theta है, तो this angle is also theta, तो यहाँ क्यों कितना force लएगा, this will be equal to mg cos theta, और यहाँ क्यों कितना force लएगा, this will be mg sin theta, यह बास हमाई है आपको, यह mg cos theta, यह mg sin theta, और हमारे जो class 11 सर थे, उन्हें यह कहा ही नहीं कि यहाँ को x displacement हुआ, यहाँ y displacement हुआ, ऐसी उन्हें कोई बात ही नहीं करी, यह नहीं न्यूटन का law लगाने की बात ही नहीं करी, सिरस्दे बोला, कि यह कितना डिस्प्रेस हुआ, theta angle यह दर क्यों डिस्प्रेस हुआ, और नीची गोर mg लग पर Y के आवर तो, T और mg cost, centripetal force के दर रहा है, वे इस सानी, वे बात है किवा नहीं कर समय के आदने की चुछ कर रहा है, तो एम्जी समय का लगाने की को होता है force into perpendicular distance तो torque equal to force कितना देख यहाँ पर this is mg sin theta और perpendicular distance from axis of rotation यह इस पर normal होगा तो यह कितना है यहां से यहां से यहां से यहां तो यहां से मैं इसको कहले सकता हूं this will be equal to torque equal to क्या होता है i into alpha के बराबर होता है होता है जहां i क्या है moment of inertia और alpha क्या है angular acceleration this is equal to कितना हो जाएगा यह minus mg sin theta into कितना जाएगा l जाएगा a moment of inertia of this mass m about this axis बता कितना हो जाएगा ml square कितना होगा ml square alpha equal to कितना हो जाएगा this will be equal to d square theta upon dt square होगा नहीं होगा अगर मैं यह बोलूं कि theta is very very small very very small जो theta है वो very very small है then we know that कि sin theta approach equal to theta तो sin theta है वो लगबग किसके बराबर होगा theta के बराबर होगा तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं d square theta upon dt square is equal to minus का g upon l into कितना आ जाएगा theta जाएगा इसको इदर लियाओ तो यह क्या आ जाएगा यहां से मेरे पास देखो this is equal to d square theta d square theta के लिखता हो में theta double dot और यह कितना आ गया फिर यहां पर plus का g upon l into theta this is equal to 0 now say it is some equation number 4 हो गया था है इसको equation number 5 बोल दो तो यह equation number 5 निकल के आई है यही क्या है है equation of motion of simple pendulum है अब हमने यहां पर टॉर्क अप्रोच का क्या किया यूज किया पहले टैंसल टी निकाल लाते हैं फिर देखेंगे क्यों हमने ऐसा अप्रोच यूज किया ठीक है तो टैंसल टी और मिलकर सेंटिपीटल फोस्स दिए कर रहे है तो यहाँ पर टेंस टी माइनस म फिए फिस घुट थेटा डिस विल वी इक वह टो टू अ पॉण ऑर यहोगा निहोगा आंसर नहीं होगा तो टेंसल टी कितना जाएगा यह म्वी स्क्वार्ट पॉण रखोर एक आया तो पॉण के संट्रीज़ पीसिटर अर्फ फॉस कितना जाएगा यह मगजी यह पर कोष ठीटा मगजी कोष थीटर ओके अपिस्कुरिक अर्-वी स ऐसे गूम रहा है तो सकते आधा ये चंद घार हिए क्क कितना आएगा येक। कितना ये रेडियेस को बड़ापर वह कितना अ कनल को ये ना सब्सक्राइगे पोनलिमान कितना आधा ये क्दक है से चला है तो हम आधा अब हमने यह अप्रोच यूज किया और यह वैलिड क्यों है उससे पहले अब इदर देखो यहां इतनी आसानी से क्या हो गया है लेकिन जब हम क्या कर रहे थे न्यूटन का सेकिल लो लगा रहे थे और कंस्ट्रेंट को हम लेके चल रहे थे यहां हमने कहीं कंस्ट्रेंट की बात करी हमने ऐसा कहीं ऐसा बोला कि object का motion में यह चलते हैं तो बहुत बड़ी difficulty हमारे सामने आ जाती है और इसको achieve करने में हमारे पसीने चूड़ जाते हैं अब यहां पर हुआ क्या देको simple सी चीज होई जहां हम इस case में जब न्यूटन का law लगा रहे थे यहां पर हमने क्या किया x और y दो coordinate लिये ठीक है और दोनों क्या थे एक दूसरे पर depend कर रहे थे यह बात सवाज में है लेकिन हमने यहां पर सिर्फ एक coordinate लिया यह थीटा थीटा क्या है एक coordinate है अगर हम किसकी बात करते हैं spherical coordinate system की बात करते हैं वैं cylinder coordinate system अजूम करके चलते हैं ठीटा क्या है एक coordinate है थीटा क्या है एक independent variable है और यह थीटा इनफ है इस simple pendulum की position को determine करने के लिए यहां पर क्या कर रहे थे x और y दोनों commandly मिलके इस simple pendulum की position को determine कर रहे थे लेकिन यहां पर ठीटा अकेला क्या कर रहा है इस simple pendulum की position को determine कर रहा है और साथे साथ जो ठीटा है वो क्या है independent है और इस type के variable जो independent होते हैं और वो किसी भी एक system की state को determine करने के लिए इनफ होते हैं उन coordinate को हम क्या बोल देते हैं जर्नलाइज कोडिनेट और यह concept किसका है अडवांस classical mechanics का concept है लेकिन class 11 थे में हमारे सर ने हमको यह concept बता दिया बिना यह बोले कि यह आपन क्या लगा रहे हैं यह एक जर्नलाइज कोडिनेट है यह एक independent कोडिनेट है यह किसी दूसरी कोडिनेट पर depend करी नहीं रहा है तो जो भी इसका क्या निकल का solution निकल गाए किस तरह से हम इस problem को करेंगे तो आंसर है तो resolve of this problem is lies in generalized coordinate तो हम क्या define करते हैं सबसे पहने किसी भी एक system के लिए generalized coordinate define करते हैं और generalized coordinate क्या होते है जलाइज कोडिनेट और दोज कोडिनेट यह वह सते है minimum number of coordinate require to specify a position और a state of any object and those all coordinates are independent from each other यानि किसी भी एक system के position को या फिर उसके state को determine करने के लिए जितने number of या minimum जितने number of coordinate के जरवत होती है और साथ ही साथ वो सारे के सारे minimum number of coordinate एक दुसरे से independent होते हैं और उन coordinate को हम क्या बोल देते हैं generalized coordinate बोल देते हैं जैसे इस case में x और y एक दुसरे पर depend कर रहे थे इस constraint के help से so it means x and y are coordinate but they are not generalized coordinate लेकिन यहां पर ठीटा है वो क्या है एक independent coordinate है वो किसी भी चीज़ पर depend नहीं कर रहा है वो क्या है independent coordinate है इसलिए हमने इसको क्या बोला जैनलाइज कोडिनेट बोला और हम जैनलाइज कोडिनेट का concept यूज करते हैं क्या कर सकते हैं एक बड़ी सी problem को सब्सक्राइज करेंगे अब उससे पहले यह कैजिए पहली difficulties थी क्या हुआ constant लगाते ही या फिक्वेशन को हमें क्या पता होना चाहिए किसी object पर लगने वाला net force पता होना चाहिए और बहुत टाइम ऐसा होता है कि हमारे पास system तो होता है लेकिन हमको initial state में उस object पर लगने वाले सारे के सारे यह रहार पर नियुटन का सेकट लो नहीं लगा पाएंगे तो यह क्या थी सेकेंड प्रॉलम थी जो हम किसके बात करते हैं constraint motion के बात करते हैं जैसे for example एक अगर हम ये ले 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 एक रसी ले या फिर एक तागा ले और इस तागे में एक मणी को मणी यानि या फिर बीट को किसी एक दाने को ऐसे move कर रहे हैं तो initial stage में पता ही नहीं होता हमको कि ये जो रसी है इस दाने पर कितना force लगा रही है चीक है? हाँ obviously बाद थोड़ दर move करेगा उसके बाद हम उसकी velocity, change in velocity को determine करेंगे उसके बाद हम निकाल देंगे लेकिन initial state में है हमको ये पता ही नहीं है कि इस दाने में कितना force लग रहा है इस रसी के कारण तो ये भी क्या है? एक problem है जो किसके कारण introduced हुई? constraint के कारण क्या हुई? introduced हुई और पहले वाले के बारे में आप समझी ही क्योंगे पहला वाला है बहुत important है और यहां से क्या निकल के आया? concept of generalized coordinate निकल के आया जो हम क्या करेंगे? आने वाले लेक्चर में discuss करेंगे कि generalized coordinate क्या होता है तो I hope आपको आज का lecture समझ में आया होगा अगर समझ में आया है तो like करो, share करो, subscribe करो मैं मिलत तो आप से ने इस class में एक और ने topic के साहाँ तक ले thank you एनने बाद, बाबाई